हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल examanubhav पर। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश जो Police constable भर्ती है, pyq देखेंगे। pyq से जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन या मोस्ट रिपीटेड प्रश्न आ सकते हैं, प्रबल संभावना है, उनको मैं देखूंगा और आपको आपकी जो तैयारी है उसमें काफ़ी मदद करेंगे। यहीं से क्वेश्चन आएंगे, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। यदि आप हमारे वीडियो देख लेते हैं जीके के और हिंदी के, तो आप ये मान के चलिए कि 75% क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। हिंदी में तो यदि 37 प्रश्न आते हैं तो 37 में 37 देखने को मिलेंगे। जीके के 37 में 37 क्वेश्चन आपको हमारे कंटेंट से देखने को मिलेंगे। और वीडियो यदि पूरा देखते हैं, एक दो बार देख लेते हैं, उनको रिवीजन अच्छे से कर लेते हैं, तो आपको 37 में 37 क्वेश्चन हमारे वीडियो से ही देखने को मिलेंगे। तो इसलिए कह रहा हूँ कि जितने भी मैं क्वेश्चन या वीडियो डालता हूँ उनको आप देख लें और साझा कर रहे हैं उन अभ्यर्थियों तक जो, अ, तैयारी कर रहे हैं। और जैसा कि 2019 में द्वितीय पाली में प्रश्न आया था कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पूछे गए थे, आ, तो योगी आदित्यनाथ हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है, जैसा कि पहला प्रश्न आता है यहाँ पे, ये आपको याद रखना है नाम, और श्रीमती सुचेता कृपलानी। ये क्वेश्चन कैसे बनता है कि उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी। आपको ऑप्शन में सरोजनी नायडू भी होगा, तो वहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। मुख्यमंत्री पूछे तो सुचेता कृपलानी लगाइएगा, राज्यपाल पूछे तो सरोजनी नायडू लगाइएगा। इनका कार्यकाल 1963 से 67 तक रहा है, ठीक है। पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी। वर्तमान में कौन है? योगी आदित्यनाथ। 32वें नंबर के हैं। कौन से? 32वें नंबर के हैं। और व्यक्ति के रूप में पूछा जाए तो ये 21वें होंगे। व्यक्ति के रूप में पूछा जाए तो 21वें होंगे, और नंबर हिसाब से पूछा जाए तो ये होंगे 32वें, सॉरी वर्तमान में देखा जाए तो 33वें नंबर के होंगे, ठीक है। तो ये आप ऑप्शन लगाइएगा। राज्यपाल से क्या पूछा जा सकता है? जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, अभी मैंने आपको बताया मुख्यमंत्री में, यदि राज्यपाल में पूछा जाए तो आपको सरोजनी नायडू लगाना है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू थी, और ये 1947 के लगभग थी। 15 अगस्त 1947 से 2 मार्च 1949 तक ये राज्यपाल रही। यहाँ पे ये भी आपको पता चल गया। एक क्वेश्चन और आया था कि स्वतंत्रता के बाद, ये आपको याद रखना है, स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन थे? हार मर्जी पेरोसा मोदी, आपको ये भी पता होना चाहिए। और एक और भी यहाँ पे एक क्वेश्चन और बनता है, एक सेकंड, हाँ राज्यपाल का ही है, इन्हीं से एक क्वेश्चन बनता है, स्वतंत्रता के बाद कौन थे? सी मोदी, यहाँ से बनता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है।
ये भी प्रश्न बना हुआ है, इसलिए मैं कह रहा हूँ स्वतंत्रता के बाद यानी उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन थे? तो फिरोज शाह मोदी, यानी कि एचपी मोदी के नाम से प्रश्न बनता है। और उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू, और उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल पूछा जाए तब भी सरोजिनी नायडू ही लगाइएगा। यहाँ पे वर्तमान में आनंदीबेन पटेल हैं और जो कि बत्तीसवें नंबर की हैं। विधान परिषद से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि यहाँ पे विधान परिषद के सभापति वर्तमान में कौन है, तो आपको रमेश यादव ना लगाकर, ठीक है, आपको क्या लगाना है, क्योंकि ये 2021 तक थे। अब यहाँ पे जो प्रोटेम सभापति के लिए काम कर रहे हैं तो इनका जो नाम है कुंवर मनविंदर सिंह है, जो कि 2021 से वर्तमान तक है, तो आपको ये याद, ये नाम याद रखना है, कुंवर कुंवर मनविंदर सिंह। विधान परिषद के पीठासीन अधिकारी के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो आपको याद रखना है, जैसे कि मैंने बताया कुंवर मनविंदर सिंह। विधान परिषद के जो माननीय नेताजी हैं, पक्ष के नेता होंगे, यानी कि सरकार के जो नेता होंगे तो केशव प्रसाद मौर्य होंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको कैबिनेट मंत्री आपको याद रखने हैं किसके पास कौन सा कार्यभार है, यहाँ से क्वेश्चन अवश्य एक आएगा ही आएगा, ठीक है। तो कैबिनेट मंत्री से क्वेश्चन बनता है किसका कौन सा मंत्रालय है। सबसे ज्यादा हमारे बाबा जी के पास है, योगी आदित्यनाथ जी इनके पास है, ये मुख्यमंत्री इनके पास बहुत से हैं, जैसे कि गृह जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, गृह विभाग जिसमें आपका पुलिस आता है और जितने भी सुरक्षा की चीज़ें हैं तो इसी के अंतर्गत आती हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं कि यदि राजस्व पूछा जाए तब भी आपको यही लगाना है। और स्थापना जितनी भी चीज़ें हैं, प्रांतीय रक्षक दल हो गया, सैनिक से सम, जितनी भी चीज़ें होंगी इन्हीं के पास है। खनिज हो गया, खाद्य सुरक्षा हो गया, आवास शहरी यदि पूछ लिया जाए कि आवास शहरी मंत्रालय किसके पास है, यानी आवास शहरी मंत्री उत्तर प्रदेश के कौन है, तो योगी आदित्यनाथ जी हैं, ठीक है। जैसे ये भी पूछा जा सकता है कि ग्राम विकास मंत्री उत्तर प्रदेश के कौन है, तो केशव प्रसाद मौर्य जी हैं, क्योंकि ये उप मुख्यमंत्री भी हैं। कि हमारे जो चिकित्सा मंत्री कौन है उत्तर प्रदेश के, तो ब्रजेश पाठक जी हैं। स्वास्थ्य मंत्री कहा जाए, परिवार कल्याण, मत्स्य कल्याण मंत्री ये भी ब्रजेश पाठक जी हैं। और यहाँ पे वित्त मंत्री की बात की जाए उत्तर प्रदेश के कौन है, सुरेश खन्ना जी, यही बजट पेश करते हैं। कृषि मंत्री की बात की जाए, ये इंपॉर्टेंट है जो मैं बता रहा हूँ, कृषि एवं शिक्षा मंत्री की बात की जाए सूर्य प्रताप शाही जी हैं। जल शक्ति मंत्री कौन है, स्वतंत्र देव सिंह हैं। और महिला कल्याण बाल विकास एवं पुष्टाहार की बात की जाए तो बेबी रानी मौर्य हैं। और यहाँ पे देवी नारायण चौधरी, यहाँ पे चीनी मिल देखते हैं। पर्यटन संस्कृति ये काफी महत्वपूर्ण मंत्रालय हो जाता है। पर्यटन और संस्कृति कौन है, जयवीर सिंह है। एमएसएमई किसके पास है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, राकेश सचान, ठीक है। खादी ग्रामोद्योग मंत्री कौन है, राकेश सचान है। एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि अभी यहाँ पे जो खेल के लिए उत्तर प्रदेश थोड़ा अप्रिसिएट कर रहा है, तो ये भी मंत्री आपको याद रखना है, गिरीश चंद्र यादव खेल एवं युवा कल्याण मंत्री हैं, ये भी आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री कौन है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, अभी मैंने बताया है। नेता प्रतिपक्ष कहा जाता है जो, तो यहाँ पे माननीय अखिलेश जी हैं समाजवादी पार्टी से, तो आपको इनका भी नाम याद रखना है।
और जैसा कि यहाँ पे आपको हमारे विधानसभा अध्यक्ष के बारे में बात की जाए तो वर्तमान में कौन है? सतीश महाना जी हैं। ये जो चीज़ें बता रहा हूँ काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें बता रहा हूँ, यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे, इससे बाहर नहीं आएगा। मुझे लगता बहुत ज़्यादा वीडियो, बहुत बड़ा वीडियो नहीं बनाया है, और जो भी चीज़ें दे रहा हूँ जो फैक्ट और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं वीडियो बना रहा हूँ। और वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मगर मैं जो दूंगा तो pyq दूंगा, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दूंगा। वहाँ से आपको सभी प्रश्न देखने को मिलेंगे, चाहे हिंदी हो या जीके हो। मेरे वीडियो देख के जाएंगे तो इतना है कि आप 30 प्लस करके आएंगे दोनों में, हिंदी और जीके में, इतना मैं कहता हूँ दावे के साथ। 60 प्लस करके आएंगे तो यदि 60 प्लस यहाँ से कर लेते हैं और मैथ और जिसकी रीजनिंग अच्छी हुई तो वो 130 प्लस मार के आएगा, नो डाउट। तो मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ कि वीडियो हमारे देख लें, एग्ज़ाम जब देखेंगे आप खुद बताएंगे कि आप एनालाइज करूंगा कि मेरे वीडियो से, मेरे कंटेंट से कितने क्वेश्चन फंसे। इसलिए कह रहा हूँ कि वीडियो निरंतर देखते रहें, लाइक करके साझा कर दें, चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, जय हिंद।